हाय गाइस, तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कैसे मैंने इस स्टॉक को यहाँ पर बाय करा, क्यों यहाँ पर सेल करा, क्यों यहाँ पर सेल करा, क्या रीज़न था, क्या सिलेक्शन प्रोसेस था और सारे रीजनिंग जो उसके पीछे होती है, ठीक है। बट उससे पहले अगर आप मेरे टेलीग्राम पे नहीं हो तो आप देख सकते हो मैंने टेलीग्राम पे शेयर किया था जब मैंने स्टॉक को लिया था, और मैं यूजुअली थोड़ी देर बाद ही शेयर करता हूँ क्योंकि जो लोग ट्रेड को कॉपी करते हैं ना उनका कुछ फ़ायदा नहीं होता। वो क्या होता है, एंड में जाके गाली देते हैं क्योंकि उनको मैनेजमेंट नहीं आती। आप खरीदना सीख सकते हो, मैनेजमेंट नहीं सीख सकते। कॉपी करके जब ऐसा लगता है तो गाली देने से कुछ नहीं होता। जब तक आप प्रोसेस नहीं सीखोगे ना उसके पीछे का, तब तक आप एक अच्छा ट्रेडर नहीं बन सकते। दो दिन पैसा जरूर कमा पाओगे बट दो साल नहीं कमा पाओगे, ठीक है। तो अगर आपको सीखना है, मैं कई ट्रेड्स डालता हूँ सीखने के लिए सिर्फ, ठीक है। अगर आपको सीखना है तो नीचे टेलीग्राम का लिंक है, आप ज्वाइन कर सकते हो। बट, uh, चलते हैं अब हम वीडियो पे। तो सबसे पहला सवाल आएगा कि ये स्टॉक को आपने ढूंढा कैसे, ठीक है, क्योंकि ढूंढना ही एक पहला स्टेप होता है। अगर चीज़ मिलेगी ही नहीं तो हम आगे बढ़ेंगे कैसे। तो देखो, बहुत लोगों को ऐसा लगता है कि जो स्कैनिंग होती है ना, जो स्कैनर्स होते हैं, स्कैनिंग नहीं, जो स्कैनर्स होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। स्कैनर्स के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं होता, ठीक है। आप कोई भी स्कैनर उठा लो, कोई भी स्कैनर किसी भी तरीके से स्कैन कर लो, आपको स्टॉक्स कहीं ना कहीं वहीं कहीं ना कहीं सेम मिलेंगे। इट डिपेंड्स आप उनको देखते किस नजरिए से हो। जैसे अब एक अगर मैं इस स्टॉक की तरफ देखूं, GHCL की तरफ, ठीक है, पहले तो आप देखो ये टेक्सटाइल इंडस्ट्री के अंदर है, ठीक है। जब मैंने इस स्टॉक को सेलेक्ट करा उसके बाद मैं गया टेक्सटाइल के अंदर, ठीक है। ये अगर यहाँ पे जाओगे मेरे पास लिस्ट बनी हुई है टेक्सटाइल की, टेक्सटाइल के अंदर मैं टेक्सटाइल वाली लिस्ट में गया, मैंने बाकी स्टॉक्स को देखा और मैंने देखा वो सब भी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो पूरा का पूरा सेक्टर है ना टेक्सटाइल का, वो सारा का सारा रेडी हो रहा है, उसके अंदर जान है, बायर्स है। तो यहाँ से मेरे को पता लग गया कि पूरा सेक्टर ही स्ट्रांग है। दूसरी चीज अगर मैं नोटिस करूं तो वो होती है वॉल्यूम। अब एक सवाल सबसे ज्यादा आता है, ये वॉल्यूम इंडिकेटर क्या है, इसको समझा दो। तो इसके लिए मैंने सेपरेट एक वीडियो बना रखी है, ठीक है। आप मेरे चैनल पे जाके सर्च करोगे तो मिल जाएगी आपको, नीचे मैं लिंक छोड़ दूंगा आपको तब मिल जाएगी। आप वो वीडियो भी जाके देख सकते हो, उससे आपको वॉल्यूम के बारे में भी समझ आ जाएगा मैं कैसे वॉल्यूम को यूज करता हूँ, ठीक है। तो नीचे मैं देखता हूँ वॉल्यूम, हमेशा मैं वही स्टॉक लूंगा जिसकी वॉल्यूम के अंदर सेलिंग के टाइम वॉल्यूम नहीं होगी। सेलिंग के टाइम वॉल्यूम का मतलब जैसे ये सेलिंग आ रही है, है ना, बट नीचे वॉल्यूम नहीं है, और जब बाइंग आ रही है तो बड़े-बड़े ग्रीन बार्स हैं। ये HVE का मतलब होता है हाईएस्ट वॉल्यूम एवर, है ना, हाईएस्ट वॉल्यूम एवर आ रही है बार बार। हाईएस्ट वॉल्यूम कौन लाता है? अगर आप थोड़ा सा टाइम लेके सोचोगे तो आपको क्या लगता है ये वॉल्यूम कौन लाके दे रहा है? हम जैसा रिटेलर तो लाके नहीं दे रहा, हम पे तो नहीं है इतना पैसा।
ये इंस्टीट्यूशंस होती हैं, फंड्स होते हैं, इन लोगों पे होता है इतना पैसा। ये धीरे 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 बाय करते हैं, ब्लॉक में बाय करते हैं, क्योंकि क्या होता है देखो, ये हाईएस्ट वॉल्यूम इधर एवर इधर आई, ठीक है। तो इधर जो इंस्टीट्यूशन है ना, मानो उसने यहाँ पर 200 करोड़ लगा दिया, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल बता रहा हूँ। अब स्टॉक नीचे आता रहेगा, अब नीचे नीचे वो और दस दस करोड़ दस दस करोड़, जैसे वॉल्यूम आई यहाँ पर उन्होंने 10 करोड़ और लगाया, इससे क्या हुआ, उनकी एवरेज निकल गई, यहाँ से उनका एवरेज प्राइस ये आ गया, खरीदा यहाँ भी, खरीदा यहाँ भी, प्राइस कहाँ गया यहाँ पर, है ना। और उनको जल्दी नहीं होती हमारी तरह, वो उनका प्लान होता है मेरे को 5 साल होल्ड करना है, 10 साल होल्ड करना है, 2 साल होल्ड करना है, 12 महीने होल्ड, मतलब उनके पास टाइम है, उनके पास टाइम भी है और उनके पास पैसा भी है। हमारे पास क्या है, हमारे पास थोड़ा सा ही पैसा है और थोड़ा सा ही टाइम है, तो हम दोनों चीज़ों में पीछे हैं। तो हम ऐसा भी नहीं कर सकते कि वॉल्यूम देखी और पागल हो जाओ बाय कर लो, हम वो भी नहीं कर सकते, राइट। तो हमें तो हम हमारे पास ऑप्शन ही नहीं बचा ना, हम वो भी नहीं कर सकते। तो हमें क्या होता है, जब हम बाय करते हैं हमें अपने स्टॉप लॉस को फॉलो करना होता है, ठीक है। अब स्टॉक सिलेक्शन के टाइम में देखता हूँ कि जो स्टॉक है ना वो एक बेस बना रहा हो और उसकी जो उसका जो बेस का टाइम है उसके अंदर वॉल्यूम जो है ना वो बाइंग के टाइम है। सेलिंग में ना देखो आप पूरी ये पूरा का पूरा स्टॉक का टाइम है, ठीक है, पूरे में कहीं भी देख लो सेलिंग में वॉल्यूम नहीं है, सिर्फ बायर है। तो इससे पता लगता है मेरे को कि बायर्स स्ट्रॉन्ग है इस स्टॉक के अंदर, ये चीज मेरे को क्लियर हो गई, ठीक है। अब क्लियर होने के बाद अगर आप एक चीज नोटिस करोगे ना तो रिसेंट हाईज कहाँ है इसके, यहाँ से पहले देखो यहाँ पर सेलेक्ट करा था ना स्टॉक, आप देख के देखो तो रिसेंट हाईज कहाँ है, आप कहोगे ना यहाँ पर ये वाला जो पॉइंट है ये एक अच्छी रेजिस्टेंस है, यहाँ से सेलिंग आई, ऊपर गया सेलिंग आई, यहाँ पर सेलिंग आई, यहाँ पर सेलिंग आई, है ना। और इसके बाद मैं इसको देखा वीकली पे, यहाँ पर ऐसे, तो मैं देख रहा हूँ वीकली पे भी यही ये रेजिस्टेंस है। अब हम गए डेली पे, ठीक है। जब मैं इसको फिर क्लोज, देखो ये पुरानी रेजिस्टेंस है, मैं क्लोज लाता हूँ, मैं क्लोज आके भी देख रहा हूँ तो यहीं पर कहीं ना कहीं सेलिंग आ रही है। अब इस दिन क्यों बाय करा, ये भी एक अच्छा सवाल होगा आपका कि इसी दिन क्यों बाय करा, इस दिन क्यों नहीं बाय करा, क्योंकि जिसने इस दिन बाय करा होगा उसने मुझसे पहले बाय करा, है ना, और उसका भी चल गया, मेरा भी चल गया। <clears throat> मेरा यहाँ पे बाय करने के दो रीजन थे मोटा मोटी। सबसे पहला, हम थोड़े से ना गैप अप से स्टार्ट हुए। गैप अप से स्टार्ट होने का मतलब है स्टॉक में पहले से ही थोड़ी सी जान है, क्योंकि वो खुली ऊपर रहा है तो उसके अंदर कुछ बात है, ठीक है, थोड़ा सा उसके अंदर जान आई। दूसरा पॉइंट, अगर आप एक चीज नोटिस करोगे ना, मैं पूरा थोड़ा सा जूम कर दूं तो अगर आप देखो जो प्री दो दिन का लास्ट का हाई है ना, वो बड़ा क्लोज है, बड़ा ही क्लोज है। देखो इसका हाई क्या है 95, इसका हाई क्या है 95.5, तो देख रहे हो बहुत ही क्लोज है। मैंने जब ये दूसरे अपने इसने पिछले दिन के हाई को तोड़ा, जब इसने अपने पिछले दिन के हाई को तोड़ा, मैं तभी इसमें इंटरेस्टेड हो गया था और फिर थोड़ा सा लेट करके मेरे को बाय मिला 96.2 पे।
और वो लेने के बाद ही ये भागता ही चला गया, भागता ही चला गया, सीधा इसमें चौदह परसेंट लगा दिया। हाईएस्ट वॉल्यूम एवर तब भी थी, उसके बाद एक दिन और बाइंग आई इसके अंदर, उस दिन भी हाईएस्ट वॉल्यूम एवर निकली इसके अंदर, ठीक है ना। तो मैंने आपको सिलेक्शन क्राइटेरिया बता दिया। देखो स्टॉक जो होता है ना, मेरे को ऐसा पसंद है स्टॉक, ड्रॉ वाला टूल देखने तो ये स्टॉक ऐसे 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 चलता रहा, इसका मतलब ये अभी अक्यूमुलेशन जोन में है। जब ये इसको निकलेगा ना तो यहाँ पे बाइंग आएगी और ये तर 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 भागेगा बिना रुके। तो मैं ये क्या हो रहा था, ये एक्यूमुलेट हो रहा था, आप देखोगे तो ये एक्यूमुलेट हो रहा है, ठीक है ना। जैसे ये निकला है, अब ये यहाँ से निकल सकता है, राइट। अब अगर हम मैं बात करूँ कुछ सेलिंग की, तो देखो thirty percent sold at one one four क्यों? क्योंकि वन वन फोर मेरा three times of my risk था। मैं जब भी एक चीज मेरे को, जैसे मैंने किसी पे दस हजार का रिस्क लिया है, अब वो मुझे अगर तीस हजार का प्रॉफिट दे रही है तो उसमें तीस परसेंट बेच देता हूँ। क्यों बेचता हूँ तीस परसेंट? तो इसलिए क्योंकि वो ना मेरे को थोड़ा सा कुशन दे देती है। भाई अगर आप पैसा लॉक करते निकलोगे ना, थोड़ा थोड़ा बुक करते जाओगे तो आप ट्रेड को लंबा होल्ड कर पाओगे, आपको टेंशन भी थोड़ी कम होगी, ठीक है। तो इसी रीजन से मैं थोड़ा थोड़ा बुक करता रहता हूँ। बट अगर मैं अब बात करूँ यहाँ पर फुल क्यों बेचा, तो यहाँ पर मेरा मन नहीं था फुल बेचने का जहाँ पर मैंने बेचा, लेकिन मार्केट सिनेरियो इस तरह से हो गया था कि मुझे बेचना पड़ा, ठीक है। अगर मैं निफ्टी की बात करूंगा, जिसे मैं let's go to Nifty, Nifty देखो आप पूरा क्रैक दे चुका था, हमारे टॉप 500 स्टॉक्स पूरा क्रैक दे चुके थे, मिड कैप में थोड़ा सा स्केरी लग रहा था। तो वहां पर मेरे पास एक टफ डिसीजन था कि या तो मैं इस स्टॉक में अपना प्रॉफिट लॉक कर लूं, ठीक है, या फिर मैं इसको चलने दूं। और चलने देने पे नुकसान था क्योंकि ओवरऑल मार्केट में वीकनेस दिख रही थी। ऑल्दो अभी यहाँ पर कंट्रोल दिख चुका है, अगर ये फिर से अपॉर्चुनिटी देगा तो मैं फिर से इसको बाय करूंगा, ठीक है। मेरे को कोई वो नहीं है कि मैंने लॉक कर लिया तो मैं दोबारा बाय नहीं कर सकता, फिर से घुस जाएंगे, अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो। लेकिन अगर अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती तो मैं अपना पैसा लेके घर तो जाऊं, ठीक है। तो ये सिनेरियो होते हैं। बाकी इससे रिलेटेड आपके क्या क्वेश्चन हैं आप नीचे कमेंट करो और I make a video about it. और देखते हैं बाकी ट्रेड्स भी अपने शेयर करूंगा अगर इस पर बढ़िया एक एंगेजमेंट आती है तो। Thank you.